नमस्कार प्यारे छात्रों, मैं निर्मल कुमार आप सबों को आपके ही YouTube channel the success centre में एक बार फिर से दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम लोग की क्वेश्चन की सीरीज चल रही है पूरे कविता संग्रह की। मेरी पहली वीडियो में आपने 1 से लेकर 50 तक के क्वेश्चनों का समाधान किया। अब मैं वहां से आगे बढ़ाता हूं क्वेश्चन की सीरीज को। आज मैं आप लोगों के बीच में 51 से 100 तक की कविताओं में जो क्वेश्चन मैंने सेलेक्ट किया है वो आप लोगों के बीच में लेकर आ रहा हूं। तो चलिए दोस्तों, देर न करते हुए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 51। क्वेश्चन नंबर 51 कहता है कि झारखंड आदिवासी माघ पूस मासे कौन काठेक आग जोरहत। मतलब झारखंड के आदिवासी लोग माघ पूस के महीने में जब ठंडी लगती है तो वो किस लकड़ी से आग जलाकर उसको तापते हैं। पहला ऑप्शन है महुआ काठ, दूसरा है परस काठ, तीसरा है आम काठ और चौथा है चंदन काठ। बताइए, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर इधर हो गया है गौ नंबर, यहाँ लिखाया है गौ, चंदन काठ। इसका आंसर होगा आपका चंदन काठ। ठीक है, गौ नंबर, क ख ग घ उल्टा हो गया है, इसका आंसर होगा सी नंबर, गौ नंबर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 बोलता है राजकुमार उमादित्य मेला कहाँ लगवल हथ। मतलब राजकुमार उमादित्य जो झारखंड आए थे उन्होंने मेला कहाँ पर लगाया था। पहला ऑप्शन है बोनक भीतरें, दूसरा है दामोदरक धायरें, तीसरा है शहरें और चौथा है मगध राज्य। तो देखिए, उन्होंने जो मेला लगाया था, मेला कविता पढ़िएगा तो उसमें आपको मिलेगा कि राजकुमार उमादित्य ने मेला लगाया था दामोदर के किनारे, तो इसका आंसर होगा दामोदरक धायरे। चलिए अगला जो है क्वेश्चन उसके पास पहुंचते हैं, क्वेश्चन नंबर 53। 53 बोल रहा है मगध राज के व्यापारी की लेके झारखंड अला। मगध राज से जो भी व्यापारी झारखंड आए थे वो क्या लेकर झारखंड आए थे। पहला ऑप्शन है नून, दूसरा है धनिया, तीसरा है हल्दी और चौथा है सब। तो इसका आंसर तो भाई लोग सब होगा, क्योंकि यही सब लेके सभी को लेकर उन लोग आए थे। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर पहुंचते हैं, क्वेश्चन नंबर 54। 54 बोलता है कि नारी बेटी, नारी बहिन, नारी संगी, नारी माय, ठीक है, तनेक नारी, मनेक नारी, नारिक पटतर केव नाय, ई पाताटा कौन कविता लगे। फिर से मैं एक बार पढ़ लेता हूँ, तब तक आप याद कर लीजिए। नारी बेटी, नारी बहिन, नारी संगी, नारी माय, तनेक नारी, मनेक नारी, नारिक पटतर केव नाय, ई पाताटा कौन कविता लगे। पहला ऑप्शन है नारी, दूसरा है विदाई, तीसरा है विधवा और चौथा है सरंची कमल। तो ये जो लाइन लिया गया है ये आप जब पढ़िएगा तब पूरा समझ में आएगा। आप मेरी वीडियो को मैं बार बार बोलता हूँ कि फिर से देख लीजिए। ये जो लाइन लिया गया है वो है सरंची कमल से, ये सरंची कमल की लाइन है।
अगला जो क्वेश्चन आपके बीच में आ रहा है वो है फिफ्टी फाइव। फिफ्टी फाइव बोल रहा है एक मौनी फूल कर द्वितीय संस्करण बछर लागए। मतलब एक मौनी जो किताब है एक मौनी फूल का, उसका दूसरा संस्करण कब हुआ था? तो ये हुआ था आपका उन्नीस सौ अट्ठासी में। तो इसका आंसर होगा आपका उन्नीस सौ अट्ठासी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ते अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है फिफ्टी सिक्स नंबर, बोल रहा है फिफ्टी सिक्स नंबर संतोष कुमार महतो पुण्यतिथि लागए। मतलब संतोष कुमार महतो किस डेट में उनकी मृत्यु हुई थी, वही डेट आपसे पूछ रहा है। तो ये है दोस्तों, आप बताइए कितना है? ये है चौबीस नवंबर दो हज़ार तेरह, दो हज़ार तेरह को उनका निधन हुआ था। ये ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं फिफ्टी सेवन नंबर क्वेश्चन। ये बोल रहा है कि हर हरि कर मिलन कहाँ भेलै। ये आप पढ़े होंगे हर हरि मिलन कविता जो है उससे लिया गया ये क्वेश्चन है कि हर हरि ये दोनों का मिलन कहाँ पर हुआ। पहला ऑप्शन है आपका शिव कर धा-, शिव कर घर है, मतलब शिव जी के घर में। दूसरा हुआ कैलाश पर्वत है, मतलब कैलाश पर्वत में। तीसरा विष्णु कर घर है, मतलब विष्णु जी के घर में। और चौथा है रास्ता के मांझे, माने रास्ता में ये दोनों तय कर रहे तो वही बीच बीच में इन लोगों का भेंट हुआ। तो इसका आंसर होगा रास्ता के मांझे, बीच बीच में इन दोनों का भेंट हुआ था। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फिफ्टी एट नंबर बोलता है हर हरि दुइयो कौन गाछक जुड़ाए बैसलै। ये दोनों का भेंट हुआ, उसके बाद इन लोग पेड़ के नीचे छांव में बैठे, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है पीपर गाछ, दूसरा है नीम गाछ, तीसरा है बौर गाछ और चौथा है महुआ गाछ। तो ये किस पेड़ के नीचे बैठे थे भाई? तो ये दोनों जो थे सामने एक बरगद का पेड़ था, ठीक है, बौर गाछ है, छांव में बैठे थे इन लोग। अगला जो क्वेश्चन है आपका फिफ्टी नाइन, फिफ्टी नाइन क्वेश्चन बोल रहा है कि संतोष कुमार महतो कहाँ से रिटायर करला। संतोष कुमार महतो जो पेशे से शिक्षक थे वो कहाँ से, किस स्कूल से रिटायर हुए थे? पहला ऑप्शन है डीबीसी उच्च विद्यालय चंद्रपुरा, दूसरा है उच्च विद्यालय बांधडी, तीसरा है जोगता सत्संग उच्च विद्यालय रांची और चौथा है बोकारो उच्च विद्यालय बोकारो। तो दोस्तों ये जो संतोष कुमार महतो जो रिटायर हुए थे वो हुए थे चंद्रपुरा से, ठीक है। इसका आंसर होगा डीबीसी उच्च विद्यालय चंद्रपुरा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जो क्वेश्चन नंबर साठ पे पहुंच गए हम लोग। क्वेश्चन नंबर साठ बोला संतोष कुमार महतो कब रिटायर भेलथिन, मतलब किस तिथि को संतोष कुमार महतो जी रिटायर हुए। पहला ऑप्शन है आपका इकतीस मार्च उन्नीस सौ साठ, दूसरा है इकतीस मार्च उन्नीस सौ नब्बे, तीसरा है दो सितंबर उन्नीस सौ तीस और जो चौथा है वो है दो सितंबर उन्नीस सौ नब्बे।
तो बताइए ये कब रिटायर हुए थे भाई? तो ये रिटायर हुए थे 31 मार्च 1990 को, ठीक है, ये 1990 को रिटायर हुए थे। तो इसका आंसर हो जाएगा ख नंबर, 31 मार्च 1990। अगला जो क्वेश्चन है वो है 61 नंबर, संतोष कुमार महतो कौन भाषा लेखन कार्य नाय करलत? मतलब संतोष कुमार महतो ने बहुत सारी भाषाओं में लिखे हैं अपना अपना किताब, तो ये कौन सी एक भाषा है जिस पर इन्होंने किताब नहीं लिखा है? पहला ऑप्शन है आपका khortha, दूसरा है अंग्रेजी, तीसरा है बंगला और चौथा है नागपुरी। तो इन्होंने जो है नागपुरी भाषा में कोई भी किताब नहीं लिखा है, तो इसका आंसर होगा डी नंबर, घ नंबर इसका सही आंसर होगा। khortha में भी इन्होंने कविता लिखा है, अंग्रेजी में भी कुछ लिखा है और बंगला में भी लिखा है। अब इसके बाद बढ़ते हैं 62 नंबर कविता। 62 नंबर क्वेश्चन जो बोल रहा है कि स्वागत कौन किताब है कविता लगाए। स्वागत जो कविता है वो कौन किताब का कविता है? पहला ऑप्शन है आपका दामोदर कोराई, दूसरा है एक मौनी फूल, तीसरा है आँखी गीत और चौथा है खट्टा काटे पैदे खड़ी। तो ये जो कविता है ये आपका खट्टा काटे पैदे खड़ी का कविता है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर, घ नंबर इसका बिल्कुल सही आंसर है। अब यहाँ से हम लोग आगे बढ़ते हैं 63 नंबर पे। 63 नंबर बोल रहा है कि चनफन मानुस कविताएं कवि ककर से लड़े कहा हत। ये जो चनफन मानुस कविता है इसमें कवि किससे लड़ने के लिए बोल रहे हैं? पहला ऑप्शन है अंग्रेजों से, दूसरा है जानवर से, तीसरा है दुश्मन से और चौथा है प्रकृति से। तो ये कविता को अगर आप पढ़िएगा चनफन मानुस तो उसमें आपको पता चलेगा कि ये प्रकृति से लड़ने की बात कहते हैं। तो आंसर हो गया डी नंबर, घ नंबर। अगला जो क्वेश्चन है वो है 64 नंबर। 64 नंबर बोल रहा है, 64 नंबर में क्वेश्चन कह रहा है कि घन घन मानुष मन की सोचे है, मतलब मनुष्य का मन जो है बार बार क्या सोचता है। तो उस कविता के माध्यम से आपको देखना है, आप जो निजी सोचते हैं उससे नहीं। पहला ऑप्शन है आपका पुरातन कालक बात, मतलब बीती हुई बातों को सोचता है। दूसरा है बीतल बात, जो बीत गया उस बात को सोचता है। तीसरा है बहुत, बहुत बात, मतलब अपनी पत्नी के द्वारा जो बातें हुई है उनसे वो सोच रहे हैं। और चौथा है लौतन बात, मतलब नया नया चीज़ वो सोच रहे हैं। तो इसका आंसर होगा कि घ नंबर नौतन बात। अगला जो क्वेश्चन है वो है 65 नंबर, हमनी ककरा स्वागत कर रही है, मतलब हम लोग किसका स्वागत कर रहे हैं। पहला ऑप्शन है कि पहुना के, दूसरा है बिहा में आयल सभे जन के, तीसरा है लेखक और कवि के, और चौथा है जय जुग जुग से अनंत तक बुद्धिक सहायक बनल।
कवि बोलने पहला ऑप्शन है पहुना के, मतलब पहुना मतलब जो भी अतिथि लोग आए हैं उनका स्वागत कर रहे हैं। दूसरा है शादी में जितने लोग आए हैं उनका स्वागत कर रहे हैं। तीसरा है लेखक और कवि का स्वागत कर रहे हैं। और चौथा बोल रहा है कि जय जुग जुग से अनंत तक बुद्धिक सहायक बनल, मतलब जो जुगों जुगों से बुद्धि का सहायक बना उनका स्वागत करते हैं। तो इसका आंसर होगा बिल्कुल डी नंबर, ठीक है, यही इसका आंसर होगा। अगला जो क्वेश्चन है 66 नंबर, ये बोल रहा है अइला राजा कते कते घड़ी के बांधलथिन छड़ी से गादलथिन, ई पाताटा कौन कविता लगे? फिर से सुन लीजिए, अइला राजा कते कते घड़ी के बांधलथिन छड़ी से गादलथिन, ई पाताटा कौन कविता लगे? पहला ऑप्शन है चनफन मानुस, दूसरा है स्वागत, तीसरा है मानुस ना मेड़, और चौथा है भारत एक मोहड़ा। तो ये आप बताइए कि किस चीज़ का है भाई। तो ये है जो है ख नंबर चनफन मानुस की कविता है ये, इसका आंसर हो जाएगा चनफन मानुस, ख नंबर, सॉरी ये है ख नंबर स्वागत का कविता है, ये स्वागत का है ये। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ये है 67 नंबर, गोदा कर मने की हुआ है? पहला ऑप्शन है आपका चालाक, दूसरा है बुद्धिमान, तीसरा है सबसे बड़ा, और चौथा है मोटा या थुलथुल उसी को कहा जाता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, मोटा और थुलथुल को गोदा बोला जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है 68 नंबर, 68 नंबर बोल रहा है कि हर हरि मिलन कविताएं कोकर समस्या बतवल गया है। हर हरि मिलन जो कविता है उसमें किसका समस्या बताया गया है? पहला ऑप्शन है आपका धार्मिक, मतलब धर्म का समस्या बताया गया है। दूसरा है सामाजिक, मतलब समाज की समस्या को रखा गया है। तीसरा है भगवानिक, मतलब भगवान की समस्या को रखा गया है। पारिवारिक, मतलब परिवार की समस्या को रखा गया है। ये जो हर हरि जो भगवान विष्णु और शिव जी मिलते हैं तो उसी में कहा गया है। तो आप उस लेसन को, उस कविता को पढ़िएगा तो आपको पता चलेगा कि इसमें परिवार की समस्या को रखा गया है। दोनों भगवान के घर में अपनी अपनी परिवार की समस्या थी, उसी को रखा गया है। अब आगे चलते हैं 69 नंबर। 69 नंबर कविता बोल रहा है कि धाधाइल मूसा कविता में धाधाइल व्याकरण में की है कहे। धाधाइल मूसा जो कविता है उसमें जो धाधाइल वर्ड है, जो धाधाइल शब्द आया है वो व्याकरण में क्या है? पहला ऑप्शन है संज्ञा, दूसरा है सर्वनाम, तीसरा है विशेषण और चौथा है क्रिया। तो इसका आंसर हो जाएगा, देखिए मूसा, मूसा चूहा, चूहा से पहले आया धाधाइल मूसा तो वो विशेषण है, तो इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा सी, विशेषण सही आंसर है। अब अगला आते हैं 70 नंबर पे।
सत्तर नंबर क्वेश्चन बोल रहा है, मने मने गुड़ चीरा खाए मने। ठीक है, मने मने गुड़ चीरा खाए के मने की हवा है। मने मने गुड़ चीरा खाने का मतलब क्या होता है? पहला ऑप्शन है आपका गुड़ चीरा खाए मतलब गुड़ चीरा खाना। दूसरा है दोसर कर चुगली करे, दूसरों की चुगली करना। तीसरा है मने मने पूरा राग करे, मतलब मन ही मन में बहुत गुस्सा करना। और चौथा है आपन मने खूब बेस भालो भालो बात सोचे, मतलब अपने मन में बहुत ही अच्छा अच्छा चीज़ ख्याली ख्याली पुलाव पका लेना मन में। तो इसका आंसर होगा जो आप पढ़िएगा उसमें, तो इसका आंसर होगा डी नंबर। आप गुड़ चीरा खाने का मतलब है मन ही मन बहुत कुछ सोच लेना। अगला जो क्वेश्चन है वो है सेवेंटी वन नंबर, इकहत्तर नंबर कविता बोल रहा है कि अलीकुल कर मने की हवा है। अलीकुल, आप जब भी पढ़ी कविता संग्रह पढ़िएगा तो शुरू से ही अलीकुल का चर्चा है। पहला ऑप्शन है खोरठा समाज, मतलब खोरठा समाज उसका मतलब होता है। दूसरा लौकिक भीड़, मतलब लोगों का भीड़। तीसरा जो है भंवरों का झुंड, और चौथा है गरुक भीड़। तो इसका आंसर होगा दोस्तों भंवरों का झुंड। भंवरों का झुंड को अलीकुल कहा जाता है। इसका ऑप्शन होगा सी नंबर, ऑप्शन नंबर ग इसका सही आंसर है। अगला जो क्वेश्चन है वो है बहत्तर नंबर की कविता है। यह है आज हमर गीतक देशें कविताएं, है ना, कोकिला कोकरा डाक है। तो आज हमर गीतक देशें जो कवि है, कविता है, उसमें कोकिला मतलब जो कोयल है वो किसको बुला रही है? पहला ऑप्शन है शीत ऋतु के, दूसरा है बसंत ऋतु के, सी नंबर है दोसर कोयल के, दूसरी कोयल को, और चौथा है कौवा को। ये आवाज़ देकर किसको बुला रही है? तो इसका आंसर होगा बी नंबर, इसका आंसर होगा ख नंबर कि बसंत ऋतु को वो आवाज़ देकर पुकार रहा है वो कोयल। अगला पे पहुंचते हैं। अगला है सेवेंटी थ्री नंबर। ये सेवेंटी थ्री नंबर बोल रहा है कि आज हमर गीतक देशें कविताएं प्राण प्रिया कैसन बैसल है। आज हमर गीतक देशें जो कविता है उसमें प्राण प्रिया जो कवि लिखे हैं वो बोले हैं कि प्राण प्रिया कैसी बैठी है, किसके इंतज़ार में कि बैठी है, कि क्या बैठी है, उसके बारे में चर्चा है। तो पहला ऑप्शन है आपका पूरा खुशी रूप में, मतलब वो पूरा मनमुग्ध हो खुशी पूर्वक बैठी हुई है। दूसरा है पूरा मुंह फुलाए के, मतलब पूरे गुस्से में मुंह फुला के बैठी हुई है। तीसरा है शुष्क मलान वेश में, शुष्क मलान वेश में बैठी है। और चौथा नाय बैसल है, मतलब वहाँ नहीं बैठी है। तो इसका आंसर होगा शुष्क मलान वेशें, आंसर हो जाएगा ग नंबर, यही इसका सही आंसर है। अगला जो क्वेश्चन है चौहत्तर नंबर, यह है हमर हाथक माला कविताएं कवि कौन भाव फरिच कर है। हमर हाथक माला जो कविता है उससे आपको कौन सा भाव सामने आता है। पहला ऑप्शन है वियोग भाव, दूसरा है यथार्थ भाव, यथार्थवादी, तीसरा है धार्मिक भाव और चौथा है सामाजिक भाव। तो इसका आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, वो है वियोग भाव। इस कविता से वियोग भाव का भाव प्रकट होता है। अगला जो है पचहत्तर नंबर की कविता है। पचहत्तर नंबर की कविता में बोला जा रहा है क्वेश्चन ये, सॉरी पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है, इसमें बोला जा रहा है हमर हाथक माला कविता टाए कौन भाव लागे। मतलब जो हमर हाथक माला जो कविता है वो कौन भाव का है। पहला ऑप्शन है श्रृंगारवाद का है, दूसरा है पलायनवाद का है, तीसरा आदर्शवाद का है और चौथा छायावाद का है। तो दोस्तों ये है छायावाद की कविता है ये। अगला जो क्वेश्चन है सेवेंटी सिक्स नंबर, इसमें बोला जा रहा है कि खोरठा भाषा, खोरठा भाषाएं इदिक उदिक कर मने की हवे। खोरठा भाषा में इदिक उदिक का मतलब क्या होता है। इदिक उदिक, पहला ऑप्शन है सोब बाटे, मतलब चारों तरफ। दूसरा है पूरा पश्चिम, दिशा बताया है पूरब और पश्चिम। तीसरा है जहाँ मन तहाँ, मतलब कहीं भी जहाँ मन हुआ वहाँ। और चौथा है इधर उधर। तो इसका आंसर होगा डी नंबर, इधर उधर। डी नंबर होगा इसका इधर उधर। अगला जो क्वेश्चन है सतहत्तर नंबर, इसमें बोला जा रहा है हमर हाथेक माला कविताएं कवि हाथेक माला हाथे में काहे रह गए। ये जो कविता का शीर्षक कवि ने रखा है कि हमर हाथेक माला कविता जो है, इसमें बोला जा रहा है कवि हाथ में ही माला क्यों रह गया। पहला ऑप्शन है उसका क नंबर, मालाटा टूटल हले, मतलब माला टूटा हुआ था इसीलिए हाथ में रह गया। दूसरा है मालाटा जोर से हाथ में धरल हले, मतलब माला को जोर से हाथ में पकड़ा था जिसके कारण नहीं पहना पाया। तीसरा है आपन खातिर रखल हले, मतलब अपने लिए उस माला को रखा था अपने पहनने के लिए। चौथा है भीड़क कारण ना जाए पारले, मतलब बहुत भीड़ था जिसके कारण पहनाने नहीं जा सका। तो इसका आंसर होगा भाई डी नंबर कि बहुत भीड़ के कारण वो नहीं जा पाए वहाँ पर। अगला क्वेश्चन है सेवेंटी एट नंबर। सेवेंटी एट नंबर बोल रहा है कि हमर हाथक माला कविताएं कवि दुइयो आँखी, दुइयो आँखी की छलका है। मतलब जो हमर हाथक माला कविता है उसमें कवि की दोनों आंखों से क्या छलक रहा है। पहला ऑप्शन है पानी, दूसरा है प्रेमिक भाव, तीसरा है लोर और चौथा है हंसक भाव। तो इसका आंसर हो जाएगा दोनों आंखों में लोर था।
अगला जो क्वेश्चन है 79 नंबर, 79 नंबर क्वेश्चन बोल रहा है हर हरी मिलन कविताएं मेंजूरें की कर रहा है। ये हर हरी मिलन जो कविता है उसमें मोर क्या कर रहा है। पहला ऑप्शन है नाचा है, मतलब वो नाच रहा है पंख खोल के। दूसरा है मूसा काटे का आशाएं रहा है, मतलब चूहा को काटने का इंतजार में वो मोर रहता है। तीसरा है दुर्गा का सांप काटे का आशाएं रहा है, कि दुर्गा जी के सांप को काटने का इंतजार में ये रहता है। और चौथा है उड़ बुला है, मतलब चारों साइड में उड़ता चल रहा है। तो इसका आंसर होगा दोस्तों, अगर आप पढ़िएगा कविता को तो आंसर होगा सी नंबर, कि दुर्गा जी के सांप के काटने के इंतजार में ये रहता है। अगला जो क्वेश्चन है, हम लोग 80 नंबर पे पहुंच गए हैं। ये 80 नंबर बोल रहा है धाधाइल मूसा ककर लिखल रचना लगा है। ये जो धाधाइल मूसा है ना, ये किसकी रचना है। पहला ऑप्शन है श्रीनिवास पानुरी, दूसरा है ए के झा, तीसरा है संतोष कुमार महतो और चौथा है शिवनाथ परमानिक। तो ये जो धाधाइल मूसा कविता है ये संतोष कुमार महतो जी की कविता है, एक मौनी फूल का कविता है ये, ठीक है। तो ये आंसर हमारा हो जाएगा भाई संतोष कुमार महतो यहाँ पर है। ये है संतोष कुमार महतो, इसका टिक कर दीजिए, आगे बढ़ जाइए। 81 नंबर, 81 नंबर बोल रहा है धाधाइल मूसा की कर रहा है। ये जो धाधाइल मूसा था ये क्या कर रहा था। पहला ऑप्शन है, है ना, गोटे घारे दौड़ बुला है, मतलब पूरे घर में दौड़ता फिर रहा था। दूसरा है कपड़ा का काट दिले, मतलब कपड़ा को काट दिया ये मुँह से। तीसरा है गाछक जड़ काट दे है, मतलब पेड़ों का जड़ को काट दे रहा है। और चौथा है लोहा जीली काट दे है, मतलब लोहा का जो जीली था उसको काट दिया। तो इसका आंसर है आपका डी नंबर, लोहा का जीली को ही काट दिया था। अगला क्वेश्चन है 82 नंबर, कौन टा मूसा नहीं लगे। मूसा का प्रकार लिखा है तो कौन वाला मूसा नहीं है वही आपको टिक करना है। पहला ऑप्शन है चुटरी, दूसरा है मूसा, तीसरा है भूस और चौथा है लुटरी। तो इसका आंसर होगा आपका लुटरी, जो चूहा का प्रकार नहीं है। अगला क्वेश्चन पे हम लोग चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 83। 83 क्वेश्चन बोल रहा है कि धाधाइल मने की हवा है, मतलब धाधाइल शब्द जो है ये इसका मतलब क्या होता है। पहला ऑप्शन है मोटाइल, मतलब जो मोटा है उसको धाधाइल बोलते हैं। दूसरा बहकल, तीसरा है बेड़ाइल और चौथा है चालाक। तो इसका आंसर होगा भाई बहकल, ठीक है। धाधाइल मतल मतलब हो जाएगा बहकल। अगला जो क्वेश्चन है वो है 84 नंबर। 84 नंबर कवि कविता संग्रह का जो क्वेश्चन है वो बोल रहा है माटिक रोटिक भाषाक सांस्कृतिक रक्षा ककर से हवा है। फिर से मैं बोल दूं, बोल रहा है माटिक रोटिक भाषाक सांस्कृतिक रक्षा ककर से हवा है। पहला ऑप्शन मानुष से, दूसरा है धर्म से, तीसरा है पशु पक्षी से और चौथा है जंगल से। तो इसका आंसर होगा, अगर आप लोग सरंची कमल पढ़े हैं तो इसका आंसर होगा जंगल से। जंगल से ही सबका रक्षा होता है। अगला जो क्वेश्चन है वो है खेरहा कर माने की हवा है। खेरहा कर मतलब क्या होता है? पहला ऑप्शन है एगो पक्षी का नाम, एक पक्षी का नाम खेरहा है। दूसरा है हुड़ार, मतलब हुड़ार को खेरहा कहा जाता है। तीसरा है सियार, सियार को खेरहा कहा जाता है। और चौथा है खरगोश। तो बिल्कुल खेरहा का मतलब होता है खरगोश, तो हो जाएगा खरगोश, इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है आपके बीच में 86 नंबर, वो बोल रहा है आदि मानुषक ठाव कहाँ है। मतलब आदि मनुष्य का ठाव मतलब रहने का जगह कहाँ बताया गया है कविता संग्रह के आधार पर। पहला ऑप्शन है आपका सोना चांदी जठिन पाँव, मतलब सोना चांदी जहाँ पर है वहाँ पर आदि मनुष्य रहना पसंद करता था। दूसरा है पशु पक्षी जठिन पाँव, मतलब पशु पक्षी जहाँ रहते थे वहाँ पर। तीसरा है जंगल नदी जठिन पाँव, मतलब जंगल और नदी जहाँ पर है वहाँ इन लोग रहना पसंद करते थे। और चौथा है राजा घाटिन, मतलब राजा का घर जहाँ था वहाँ रहना पसंद करते थे ये लोग। तो इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है, इसका आंसर है जंगल नदी जठिन पाँव, वहीं पर रहना पसंद करते थे जहाँ पर जंगल हो और नदी हो, जिससे नदियों से उनको पानी मिल जाए और जंगल से कंदमूल खाने के लिए मिल जाए। अब जो क्वेश्चन है आपके बीच में वो है 87 नंबर। 87 नंबर बोल रहा है कि सुखे दुखे के आदिवासी संगी भलाई, मतलब सुख में दुख में कौन आदिवासियों का साथ दिया। पहला ऑप्शन है बराकर, जो बराकर नदी है वो। दूसरा है कोयला हीरा, जो यहाँ कोयला निकला हीरा निकला उससे इन लोगों का भरण पोषण हुआ। तीसरा है दामोदर, कि दामोदर ने इनको साथ दिया। और चौथा है संगी साथी, मतलब आदिवासियों का जो संगी लोग था, साथी लोग था, उन लोग इन लोग का साथ दिया। तो इसका आंसर होगा कि भाई सुखें दुखें आदिवासियों के साथ में था दामोदर नदी, दामोदर ने इन लोगों का साथ दिया। चलिए अगला जो क्वेश्चन है वो है 88 नंबर। 88 नंबर बोल रहा है चनफन मानुष कविताएं मानुष ककर से लड़ा है। चनफन मनुष्य जो कविता है उसमें मनुष्य किससे लड़ रहा है? ऑप्शन पहला है मेढ़ा क्रम से, टेढ़ा मेढ़ा क्रम से, दूसरा है रोड़ा से, तीसरा है प्रकृति से और चौथा है ईसब से। तो इसका जो आंसर होगा उसका आंसर हो जाएगा ईसब से।
अगला जो है 89 कविता, 89 नंबर क्वेश्चन है। 89 नंबर क्वेश्चन बोल रहा है चनफन मानुष कर आधार कौन टा मेल नाय खा है। चनफन मानुष कविता के आधार पर कौन वाला लाइन यहाँ पर मेल नहीं खा रहा है, सूटेबल नहीं बैठा है, वही आपको जवाब देना है। पहला ऑप्शन है नवा बनार खोजे है, नवा बनार खोजे है। दूसरा है नवा टवान खोजे है। तीसरा है नवा भेव खोजे है और चौथा है पुराना रीति से चले है। तो ये जो आंसर होगा वो है पुराना रीति से चले हैं, आंसर होगा घ नंबर, डी नंबर इसका सही आंसर है। अगला जो क्वेश्चन है 90 नंबर में पहुंच चुके हैं हम लोग। 90 नंबर बोल रहा है अइला राजा कते कते घड़ी के बांधलथिन छड़ी से गादलथिन, ई पाताटा कौन कविता के लागे? अइला राजा कते कते, है ना, घड़ी के बांधलथिन छड़ी से गादलथिन, ई पाताटा कौन कविता के लागे? पहला ऑप्शन है चनफन मानुष, दूसरा है स्वागत, तीसरा है साध और चौथा है भारतक मोहड़ा। तो बताइए ये किसका है? ये है स्वागत कविता का है। जो कविता का स्वागत शीर्षक है ना, उसी का ये लाइन लिया गया है। अगला जो, अगला जो क्वेश्चन है वो है 91 नंबर, 91 नंबर क्वेश्चन बोल रहा है घन घन मानुष मन की खोजे है, की सोचे है, मतलब जो घन घन मनुष्य का जो मन है वो क्या सोच रहा है। ऑप्शन ए है लौतन मतलब नया, दूसरा है पुराना, पुरातन बात मतलब पुराना बात, तीसरा है बेकार बात और चौथा है गप। तो इसका आंसर हो जाएगा आपके बीच में लौतन, हमेशा नया नया चीज़ ये सोच रहा है। अगला जो क्वेश्चन है वो है 92 नंबर, ये 92 नंबर की कविता बोल रहा है कि स्वागत कविताएं कवि ककरा स्वागत कर रहा है। स्वागत जो कविता है उसमें कविता ये जो कवि किसका स्वागत कर रहे हैं? पहला है पंडित सबके, जितने भी पंडित लोग हैं उनका, दूसरा है बूढ़ा पुरखा के, बूढ़ा पुरखा लोगों का, तीसरा है प्रकृति के और चौथा है जय बुद्धिक सहायक बनल उनकर, जो बुद्ध, जो बुद्धि देने का सहायक बना उनका। तो इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर, यही इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं 93 नंबर, 93 नंबर कविता का क्वेश्चन, जो 93 नंबर का क्वेश्चन है वो बोल रहा है स्वागत कविताएं राजाएं ककरा बांधल है। स्वागत कविता में राजा ने किसको बांधा था? पहला ऑप्शन है चोर को, चोर के, दूसरा है प्रजा के मतलब प्रजा को बांधा था, तीसरा है बुद्धि ज्ञान के मतलब बुद्धि ज्ञान को बांधा था, चौथा है पुराना परंपरा के। तो ये जो आंसर होगा 93 नंबर का, ये होगा बुद्धि ज्ञान के। बुद्धि और ज्ञान को बांधने का उन्होंने प्रयास किया था, लेकिन बुद्धि ज्ञान बंधा नहीं, वो गाली खुजा के भाग गया था।
अगला जो है क्वेश्चन 94 नंबर, 94 नंबर बोल रहा है पृथ्वी नेता कौन बनल, मतलब पृथ्वी का नेता कौन बना। पहला ऑप्शन है मानुष, मतलब मनुष्य बना। दूसरा है बांदर, बंदर बना। तीसरा है बाघ, बाघ बना। और चौथा है पंडित लोग, मतलब जो पुजारी लोग, धर्म के पुजारी लोग हैं उन लोग पृथ्वी का नेता बना। तो इसका आंसर हो जाएगा कि मनुष्य, मनुष्य ही जो है पृथ्वी का नेता बना। अगला जो क्वेश्चन है आप लोगों के बीच में 95 नंबर, 95 नंबर की कविता सॉरी क्वेश्चन बोल रहा है कि स्वागत कविताएं घड़ी बांधक माने की हवा है, मतलब घड़ी को बांधने का मतलब क्या होता है। पहला ऑप्शन हाथें घड़ी बांधक, मतलब हाथ में घड़ी को बांधना, घड़ी जो पहनते हैं ना उसको। दूसरा समय के बांधक, मतलब समय को बांधने का है। तीसरा यहाँ बांधक होना चाहिए, बांचक लिखाया गलती से, सुधार लीजिएगा उसको। अगला है घड़ी के रोक दिया, घड़ी को रोक देना। और चौथा है घड़ी के भांग दिया, मतलब घड़ी को तोड़ देना। तो इसका आंसर जो होगा समय के बांधक, समय के बांधक इसका सही आंसर होगा। यहाँ सुधार लीजिएगा, बांचक जो लिखा है यहाँ बांधक होना चाहिए। अगला जो है 96 नंबर, 96 नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कौन राजकुमार सेना लेके झारखंड अला, मतलब ये जो चारों में से कौन ऐसा राजा है, राजकुमार है जो सेना लेकर झारखंड आया। पहला है कालकेतु, दूसरा है कमल केतु, तीसरा है उमादित्य और चौथा है कृति वर्मन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उमादित्य राजा अपना सेना लेकर झारखंड में आए थे और यहाँ पर अंगसर राज का गोड़ी दिया था, यहाँ पर आधारशिला रखा था। अगला है 96, 97 नंबर क्वेश्चन, इसमें बोला जा रहा है उमादित्य सेना और आदिवासी के मध्य लड़ाई टाके नाय भावे है, मतलब कौन ऐसा है जो वो लड़ाई को भाव नहीं, भावना, लड़ाई को जो लड़ाई हो रहा है उसको अपने मन में नहीं आंक पा रहा है, उसके प्रति चिंता नहीं कर रहा है। पहला है मानुष, दूसरा है बाघ, तीसरा है भालुक और चौथा है मैना। तो आप जब पढ़िएगा मेला कविता उसमें आपको पता चल जाएगा कि भाभे बाघ भालुक मैना, मतलब बाघ भालुक मैना इस लड़ाई से चिंतित है, लेकिन मनुष्य तो अपना लड़ाई के धुन में है, जीतने का फिराक में, इसलिए मनुष्य ही इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, 98 नंबर, 98 नंबर बोल रहा है कि आदिवासी सुख का राज कौन लूट लेला, मतलब आदिवासियों का जो सुख का राज था वो किसने लूट लिया। पहला है अंग्रेजों ने, दूसरा है चोरों ने, चोर डकैत ने, तीसरा है आर्यों ने और चौथा है कि कोई नहीं, कोई नहीं लूटा। तो इसका आंसर होगा आर्य लोगों ने लूटा था।
तो इसका आंसर हो जाएगा आरजे। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है आपका वो है 99 नंबर। 99 नंबर क्वेश्चन बोल रहा है, राजा बांधलो बादे कौन नाय बंधाइल। राजा ने जिसको बांधा फिर भी वो नहीं बंधाया, वो क्या था? पहला ऑप्शन है राजकुमार, दूसरा है मानुष, तीसरा है बाघ और चौथा है बुद्ध। तो किसको बांधा और वो नहीं बंधाया? तो इसका आंसर होगा डी नंबर, घ नंबर इसका आंसर होगा कि बुद्धि को बांधा लेकिन ये बंधाया नहीं। अगला जो है क्वेश्चन 100 नंबर पे हम लोग पहुंच गए हैं, अंतिम क्वेश्चन है ये, मानुष कौन चीज़ टा नाय बनवल है? मनुष्य ने कौन सा चीज़ नहीं बनाया है? पहला ऑप्शन है गरु गाड़ी, दूसरा है राकेट, तीसरा है कैमरा और चौथा है वन झार। तो मनुष्य ने दोस्तों वन झार को नहीं बनाया है, ये प्रकृति का चीज़ है, प्रकृति ने बनाया है। तो दोस्तों ये थी 51 से लेकर 100 तक, जिसमें एक दो क्वेश्चन हमको लगता है कि मैच हो गया होगा, तो उससे कोई इशू नहीं है। अब अगला वीडियो में फिर हम लोग 101 से लेकर 150 तक के क्वेश्चनों को देखेंगे। तब तक मुझे अपने दोस्त को दे इजाज़त। खुश रहें, मुस्कुराते रहें और अपनी तैयारी को लगातार करते रहें। और मेरी वीडियो पे बने रहने के लिए आपको बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। चलिए दोस्तों, जय झारखंड।